Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप सबके सामने बहुत ही यम्मी रेसिपी लेकर के आई हूँ। ये tea time snacks का रेसिपी है। इस बड़ी बोलते हैं, besan ki Bari, और इसे आप शाम को चाय के साथ ले सकते हैं। ये बहुत ही झटपट बन जाता है और बहुत ही आसान रेसिपी है। तो चलिए दोस्तों, इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले तो हम एक बाउल में besan लेंगे और besan लेने के बाद हम इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे। हल्दी डाल दिया और हल्दी डालने के बाद हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर और हम इसमें जीरा पाउडर डालेंगे उसके बाद, और फिर हम इसमें थोड़ा सा मिर्च पाउडर डालेंगे। लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद हम इसमें नमक डालेंगे अपने स्वाद के अनुसार, और फिर वो डालने के बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करते हुए पानी ऐड करेंगे और पानी को हम मिक्स करते जाएंगे। एक बार में हमें बहुत ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और उसके बाद हमें इसे मिक्स करना है। इसमें गुठलियाँ बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। देखिए, मैंने एक बार में ज़्यादा पानी ऐड नहीं किया है, आपको भी इसी तरह बनाना है। और फिर हम इसमें पानी डालेंगे। देखिए, हमें ना ज़्यादा गाढ़ा घोल तैयार करना है और ना ज़्यादा पतला घोल तैयार करना है। इसे मिक्स करते रहना है। लगभग 10 मिनट तक हमें इसे लगातार इसी तरह से मिक्स करना है, जिससे कि ये सॉफ्ट बनेगा। और मैंने इसमें बेकिंग सोडा वगैरह का कुछ भी ऐड नहीं किया है, इसमें सोडा नहीं मिलाया है, ना मैंने इनो भी मिलाया है। कुछ लोग डालते हैं, पर अगर आप इसको ज़्यादा अच्छे से फेंटेंगे तो आपको कुछ भी मिलाने का ज़रूरत नहीं है और ये फिर भी सॉफ्ट बन करके तैयार हो जाएगा। देखिए, इस तरह से इसको मिक्स करना है। पानी अपने देखिए इस तरह से डालना है कि ज़्यादा ना गाढ़ा हो ना पतला हो। अच्छे से इसी तरह से हमें मिक्स करते रहना है। और ये घोल हमारा तैयार हो चुका है। और अब हम इसमें थोड़ा सा इसका बैटर लेंगे और पानी में डाल करके देखेंगे, चेक करेंगे। अगर ये बैटर जो है ये ऊपर आ जाता है तो ये बैटर तैयार है। आप देख सकते हैं ये ऊपर आ चुका है, पानी में तैरने लग गया है। तो अब ये फ्राई करने के लिए तैयार है। ऑयल मैंने गरम करने के लिए रख दिया था फ्राई करने के लिए, और अब हम थोड़ा सा इसका घोल लेंगे और हाथों की सहायता से इसमें डालते जाएंगे। आपको छोटा बड़ी बनाना है तो बैटर कम लीजिए, और मैं थोड़ा सा मीडियम साइज़ का बनाती हूँ तो इस तरह से मैं डालती जा रही हूँ इसको। और जितना ऑयल है उस हिसाब से बैटर को आप डालते जाइए। ये देखिए जितना स्पेस है पर बहुत ज़्यादा चिपकाना भी नहीं है, नहीं तो ये एक दूसरे के साथ चिपक जाते हैं अगर ज़्यादा आपने इसमें घोल डाल दिया तो। ये देखिए मैंने सारा घोल इसमें डाल दिया है थोड़ा थोड़ा करते हुए और दो तीन मिनट के लिए हम इसको फ्राई होने देंगे और उसके बाद हम इसको पलट लेंगे। इस तरह से हमें अलट पलट करके इसको फ्राई करना है और बहुत ही ज़्यादा गोल्डन फ्राई नहीं करना है, इसका ओरिजिनल कलर रहना चाहिए। फिर से हम इसको एक बार ऐसे पलट लेंगे ताकि ये सब तरह से अच्छी तरह से फ्राई हो सके। और ये हमारा फ्राई हो चुका है और ये तैयार है। अब हम इसको इस तरह से पलट लेंगे और उसके बाद हम इसे निकाल लेंगे। ये देखिए इसका कलर देखिए, बिल्कुल हमें इसी तरह का कलर रखना है, ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। और अब हम इसे निकाल लेंगे। हम इसको एक टिश्यू पेपर पर निकालेंगे ताकि एक्स्ट्रा ऑयल जो है वो बाहर आ जाए। देखिए इस तरह से। तो फ्रेंड्स बड़ी हमारा बन करके तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं ये besan से बनाया गया और बहुत ही आसान तरह से बनाया गया। इसे आप कढ़ी बनाने के बाद अगर उसमें डाल देंगे तो करी पकौड़े भी बन जाएँगे और इससे आप अलग तरह के चाट भी बना सकते हैं जो मैं आपको बाद में किसी रेसिपी में शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और लाइक करें।